Hello friends, welcome back to our YouTube channel Vcan Doo. और आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है, खास करके उन लोगों के लिए जो बहुत सालों से या बहुत महीनों से petrol pump ओपन करने के लिए इंतज़ार कर रहे थे। जी हाँ, Bharat petroleum, Hindustan petroleum, Indian oil, इन लोगों ने Advertisement निकाल दी है Coco petrol pump की। मैं Coco petrol pump की बात कर रहा हूं, सादे petrol pump की नहीं। Coco petrol pump means company own, company operated petrol pump. इसका मतलब आपको एक रुपया खर्च नहीं करना है और petrol pump free of cost आपको मिल जाएगा अगर आप क्वालिफाइड हो। इसकी बहुत सी वीडियोस मैंने पीछे बना के रखा हूं Coco petrol pump की। अगर आपको चाहिए तो आप उस वीडियोस को जाके देख सकते हो, उसमें पूरी डिटेल दी है और जो जो हमने बातें उसमें की थी वही बात इनके क्राइटेरिया में आई है। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको दिखाने वाला हूं Coco petrol pump की Advertisement का पीडीएफ, और उस पीडीएफ को मैं पूरी तरीके से एक्सप्लेन करूंगा। तो जो इस चैनल पे न्यू है या petrol pump free of cost अपना करना चाहते हैं बिना कोई पैसा लगाए, वो इस वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि एंड में मैं इसका पूरा पीडीएफ आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं और बताने वाला हूं कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। और जल्द से जल्द कीजिए, इसकी लास्ट डेट बहुत नज़दीक है, अगस्त में इसकी लास्ट डेट है जो मैं आपको पीडीएफ में शो करूंगा। हम तीन वीडियो बनाने वाले हैं। पहली बनाऊंगा मैं भारत petrol pump की, फिर दूसरी बनाऊंगा हिंदुस्तान पेट्रोलियम की और तीसरी बनाऊंगा Indian oil की। तो तीनों वीडियो आपको इसी चैनल के ऊपर देखने मिलेंगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं हम आज की video on Coco petrol pump. Hello friends, तो बहुत से लोगों का क्वेश्चन था कि Coco petrol pump की Advertisement कब आएंगी, कहां आएंगी, कैसे आएंगी, हमें कैसे पता चलेगा कि Coco petrol pump के लिए अप्लाई करना है। तो ऐसे लोगों के लिए बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है कि Bharat petroleum, Hindustan petroleum, Indian oil ने अपना Coco petrol pump की Advertisement निकाल दी है। मैं आपको स्क्रीन के ऊपर उनकी Advertisement भी दिखाता हूं, इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है, मराठी में भी है, महाराष्ट्र के लिए, ऑल ओवर इंडिया के लिए भी है। तो आपको क्या करना है, मैं पीडीएफ भी शो करने वाला हूं आपको पूरी, वो पीडीएफ आपको पूरी ध्यान से देखनी है और इसके हिसाब से आपको डॉक्यूमेंट्स बनाने हैं जो कि बहुत सिंपल डॉक्यूमेंट्स है। आपको वैसे क्राइटेरिया में अगर आप आते हो तो आपको कितने पॉइंट्स मिलेंगे, टोटल 100 मार्क्स का इनका पॉइंट्स रहता है। उसमें एक आता है आपका एज, एक आपका आता है क्वालिफिकेशन, एक आपका आता है पर्सनल इंटरव्यू। ऐसे टोटल मिला के वो कुछ 100 मार्क्स का होता है पेपर। अगर इस 100 में से आपको 90 या 100 मार्क्स मिल गए तो ऑन the spot आपको वो वहां पे बता देंगे कि आप जॉब के लिए सिलेक्टेड हो। अब Coco petrol pump क्या चीज है, इसका मैं छोटा सा ओवरव्यू आपको दे देता हूं।
Coco petrol pump मतलब company owned company operated petrol pump. इसका मतलब आपको पैसे इन्वेस्ट नहीं करना है, सिर्फ एक 15 लाख रुपए की उनको एफडी बना के देना है आपके अकाउंट में, जो कि सिक्योरिटी डिपॉजिट बोल के इनके पास रहता है। बाकी आपको ना जमीन लेनी है, ना सेटअप स्टार्ट करना है, ना पेट्रोल खरीदना है, ना डीजल खरीदना है, ना ही आपके पास जो स्टाफ है उनकी पेमेंट आपको आपके जेब से करनी है। सब कुछ जो टोटल काम है वो कंपनी करेगी, सबकी पेमेंट कंपनी देंगी, इवन आपको भी पेमेंट मिलेगा। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है खास करके यंगस्टर्स के लिए या फिर जो रिटायर्ड है उनके लिए। तो देखिए, मैं आपको इसके अंदर पूरी पीडीएफ शो करने जा रहा हूं, आप पूरी पीडीएफ को गौर से देखिए।
तो ये है brochure for selection of service provider for Coco petrol pump. ठीक है, ये कोको पेट्रोल पंप के लिए है। इसमें Indian oil, Bharat petroleum और Hindustan petroleum सबकी डिटेल दी हुई। इसमें पूरी डिटेल है, गाइडलाइंस है पूरी। देखिए, मैं आपको एक एक करके एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले तो कोको पेट्रोल पंप का फुल फॉर्म है company owned company operated petrol pump, यानी कि ये आपका जो सादा पेट्रोल पंप आपको मार्केट में दिखता है, ये लोगों ने खरीदा हुआ रहता है, ये आपको कंपनी चलाने देती है। कंपनी चलाती है, कंपनी आपको पेमेंट भी देती है, कंपनी आपके स्टाफ का भी पेमेंट देती है, पेट्रोल भी देती है। सिर्फ अगर उनकी क्राइटेरिया में आप आ जाते हो तो वो पूरा कंपनी आपको प्रोवाइड करके देती है। तो ये एप्लीकेशन है। अब मैं इसके बारे में आपको डिटेल देता हूं कि क्राइटेरिया क्या क्या है इसमें। सबसे पहला क्राइटेरिया एक है कि आप इंडियन सिटीजन होना चाहिए, आपकी एज 21 से 60 साल के बीच में होनी चाहिए, क्वालिफिकेशन मिनिमम 10th होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा जितनी रही उतना आपके लिए प्रॉफिटेबल रहेगा। फाइनेंस की बात करें, जो मैं आपको बोलता हूं कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो इसमें आपको 15 लाख रुपए तक का सिर्फ डिपॉजिट दिखाना है, देना नहीं है। मतलब ये वहां सिर्फ एज अ डिपॉजिट रहेगा। जब आप पेट्रोल पंप 3 साल के बाद छोड़ोगे तो ये पैसा आपको रिटर्न मिल जाएगा। ये इसके लिए रखती है पेट्रोल पंप वाले गवर्नमेंट अपने पास में कि अगर आपने कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करे, कुछ धोखाधड़ी करे, तो ये पैसा गवर्नमेंट अपनी तरफ रख लेती है, आपको नहीं देती। इसके लिए 15 लाख रुपए देना पड़ता है आपको। उसके बाद ये नॉमिनी है, इसके इसमें भी बहुत सारी टर्म्स एंड कंडीशन है जो मैं आगे आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा। जैसा कि अगर आपके घर में कोई ऑलरेडी पेट्रोल पंप चला रहा है आपकी फैमिली में, तो फिर आपको शायद कोको पेट्रोल पंप नहीं मिल सकता। ये टर्म्स एंड कंडीशन है जो आगे पैरा नंबर 1.2 में दिया है, मैं उसे भी एक्सप्लेन करूंगा। खास करके इसमें मेन चीज ये है कि अगर आप इंडिविजुअल हो तो ही अप्लाई कर सकते हो, आप टीम बना के अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप कंपनी ऑपरेट कर रहे हो तो आप नहीं कर सकते। अगर आप इंडिविजुअल हो, इंडिविजुअल, तो ही आप कोको पेट्रोल पंप के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब इसमें प्रूफ क्या क्या आपको देना है, देखिए प्रूफ आपको जो जो लगेगा वो लगेगा 10th का board certificate, school leaving, birth certificate, passport, PAN card, Aadhaar card, voter ID, यही सब चीजें इसमें एप्लीकेबल है, एडमिसिबल है। मतलब यही वो प्रूफ कंसिडर करेंगे, इसके अलावा प्रूफ कंसिडर नहीं करा जाता।
तो ये बात हो गई। उसके बाद अगर डिस्क्वालिफिकेशन यानी आपको आ, क्या नहीं रहना चाहिए, मतलब ऐसे लोग जिनका सैंक्शन नहीं होगा, वो है अगर आपके घर में किसी और कोई और बंदा, आपके फैमिली में कोई और बंदा ऑलरेडी एलपीजी के अंदर काम कर रहा है तो आपको ये Coco petrol pump नहीं मिल सकता। ये इसकी सबसे बड़ी मेन कंडीशन है। उसके बाद अगर आप 21 साल या 20 साल के नीचे हो तो भी नहीं मिलेगा। अगर आप Coco petrol pump already run कर रहे हो, आप दूसरा लेने की सोच रहे हो तो भी नहीं मिलेगा। या आपके घर में कोई ऑलरेडी Coco petrol pump या petrol pump चला रहा है तो भी नहीं मिलेगा। अगर आपके ऊपर कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड है गवर्नमेंट की तरफ से तो भी आपको नहीं मिलेगा। अगर आप कंपनी चला रहे हो तो भी नहीं मिलेगा। अगर आप Coco petrol pump की या कोई भी पंप के लैंड ओनर हो तो भी ये petrol pump आपको नहीं मिल सकता। ये उसकी टर्म्स एंड कंडीशन है। अब बात आती है कि आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो कैसे रहेगा। सबसे पहले तो आपका ये 100 मार्क्स इसमें काउंट होते हैं। वो 100 मार्क्स चार डिवीजन में इन्होंने डिवाइड किया है। सबसे पहले तो एज क्राइटेरिया इन्होंने रखा है। अगर आप 21 से 35 की एज में आते हो तो आपको 25 में से 25 मार्क्स पूरे मिल जाएंगे। अगर आप 35 से 50 साल की उम्र में आते हो तो आपको 21 मार्क्स दिया जाएगा, 4 मार्क्स आपका कट किया जाएगा। अगर आप 50 से 60 की उम्र में आते हो तो आपको सिर्फ 17 मार्क्स मिलेंगे। ये एज क्राइटेरिया का मार्क्स दिया है उन्होंने। और अगर आप 60 के ऊपर हो तो आपको petrol pump नहीं मिलेगा। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो अगर आपने सिर्फ 10th पास किया है तो आपको 15 मार्क्स मिलेंगे। अगर आपने 12th पास किया है तो 18 मार्क्स मिलेंगे। अगर आप ग्रेजुएट हो तो 21 मार्क्स मिलेंगे। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हो या उससे ज्यादा कुछ करा है आपने तो आपको 25 मार्क्स मिलेंगे। मतलब अगर आप ग्रेजुएट हो तो 25 में से 25 मार्क्स क्वालिफिकेशन के ऊपर आपको पूरे मिल जाएंगे। नेक्स्ट आती है फाइनेंशियल कैपेबिलिटी, जो हम हमेशा हर वीडियो में बोलते हैं कि मिनिमम 15 लाख रुपए आपको यहाँ पे डिपॉजिट देना है। तो अगर आपके पास 15 लाख रुपए है, बिल्कुल 15 लाख, 15 लाख के ऊपर थोड़ा भी नहीं है, सिर्फ 15 लाख है, तो आपको जीरो मार्क्स मिलेंगे। 15 के ऊपर है, जैसे 16 लाख 17 लाख अगर आपके पास है तो आपको 3.56 मार्क्स दिया जाएगा। अगर आपके पास 20 लाख तक है तो आपको 10 मार्क्स दिया जाएगा। और अगर आप 30 लाख तक जमा करके दे देते हो 30 लाख रुपए, तो आपको पूरे 30 मार्क्स दिए जाएंगे। समझ रहे हो? 30 लाख तक अगर आपने एडजस्ट कर दिया, आपने कहीं लोन ले लिया, आपने कहीं अपना प्लॉट बेच के 30 लाख रुपए जमा कर लिए, या आपके पास कोई एफडी है, सोना है, उसको अमाउंट बना के अगर आप 30 लाख रुपए बना लेते हो तो आपको 30 में से 30 मिल जाते हैं। जैसा एज में से 25 मिल गया, क्वालिफिकेशन में से 25 मिल गया, इसमें से 30 मिल गया, टोटल 80 हो गए। आप क्राइटेरिया में तो आ चुके हो। अब लास्ट बचता है आपका पर्सनल इंटरव्यू, इस पे 20 मार्क्स है। अब 20 मार्क्स कैसे है? आपके प्रोफेशनल बात करने के तरीके तरीके पे, आप कैसा वहां बैठते हो, आप कैसे वहां अपना नॉलेज बताते हो, कैसे आप मार्केटिंग के बारे में बात करते हो, आपका पर्सनल जो लुक है वो कैसा आता है, आपने अच्छे से बिल्कुल black shoes, black pant, white shirt, coat पहन के आप चले जाइए, तो आपका जो पर्सनल ओवरव्यू दिखता है वहां पे उसके ऊपर आपको 20 मार्क्स दिए जाते हैं। ये 20 में से अगर आपने 10-12 भी ला लिया तो आपका 92-93% बन जाता है। अगर आप इस रेंज में आ जाते हो तो 100% आपको Coco petrol pump मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए नीचे उन्होंने और दिया है कि अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो उसको उसके 5 मार्क्स ये दे देंगे, और कस्टमर सर्विस अगर आप अच्छा देते हो तो उसके ऊपर 5 मार्क्स दे देंगे। यानी ऑन एन एवरेज आपको 100 मार्क्स लाना कोई बड़ी बात नहीं है, सिर्फ 30 लाख रुपए आपको जमा करके रखने हैं। अब इसमें मेन है कि आपका क्राइटेरिया जो है, सिलेक्शन क्राइटेरिया, वो 60% पे रहेगा। मतलब 100 मार्क्स अगर आपको मिल रहे हैं तो 100 में से अगर आप 60 भी ले ले रहे हो तो 60 के ऊपर भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। और सबसे मेन जो है वो फाइनेंशियल कैपेबिलिटी है आपकी, वो बहुत ज़रूरी है। वो आपको दिखाना है, एक तो फंड केस में या सेविंग के अंदर या बॉन्ड केस में या डीमेट के फॉर्म में या म्यूचुअल फंड्स केस में, ये सब इन्होंने क्राइटेरिया दिए, आपको अच्छे से पढ़ना है। सबसे पहले आपको दस हज़ार का डीडी बना के वहाँ एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है। अगर ये सब चीज़ें जो ऊपर मैंने क्राइटेरिया आपको बताई है आप फुलफिल होते हो, आपको लगता है कि मुझे हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स मिल जाएंगे, तो आप क्या करिए, अप्लाई कीजिए। अप्लाई करने के टाइम पे दस हज़ार की एफडी बनाइए। दस हज़ार की एफडी बना के वो फॉर्म लेके आप जो नीचे मैं फॉर्म्स आपको बताने वाला हूँ, ये फॉर्म उसको अटैच करिए, अच्छे से एनवलप में पैक कीजिए और दिए गए हुए एड्रेस के ऊपर आपको उसको पोस्ट कर देना है। अब इंटरव्यू प्रोसेस कैसा होगा तो यहाँ पे उसकी भी डिटेल इन्होंने दे दी है कि आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, वो रहेगा आपका वीडियो कॉल। वीडियो कॉल के टाइम पे तीन ऑफिसर्स वहाँ बैठे रहेंगे, एक रूम रहेगा, वो रूम में आपको बिठाया जाएगा, वीडियो कॉल होगा। वीडियो कॉल होने के बाद आपसे पूरी बातचीत की जाएंगी, पर्सनल इंफॉर्मेशन ली जाएंगी, आपका प्रेजेंटेशन देखा जाएगा, आपका बात करने का तरीका देखा जाएगा। वहीं ऑन the spot बाहर ही आपको डिक्लेयर कर दिया जाएगा कि आपको कितना मार्क्स मिला और आप एलिजिबल हो या नहीं। ये वहीं ऑन the spot होता है, आपको इसका इंतजार भी नहीं करना है। अगर तीन बंदे चार बंदे अगर सेम मार्क्स के आ जाते हैं तो फिर क्वालिफिकेशन के ऊपर थोड़े मार्क्स ऊपर नीचे किए जाते हैं, पैसों के ऊपर बातचीत की जाती है और वहीं डिसीजन ले लिया जाता है। इसमें कोई आपको ज़्यादा रुकना नहीं पड़ता। अगर आप जैसे टाई हो जाता है तो आपको एज के हिसाब से भी वो एडजस्ट कर देते हैं। इसके बाद मेन जो हमारा टॉपिक है वो है एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है। तो यहाँ देखिए एप्लीकेशन फॉर्म मैं आपको नीचे दिखा रहा हूँ, इसकी आपको प्रिंट आउट लेनी है। इसकी पीडीएफ में मेरे लिंक में भी आपको डाल दूंगा, आप वहां से जाके भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस जो मैंने आपको बताया दस हज़ार रुपये का डीडी बना के उन्हें देना है।
ये जो एग्रीमेंट है ये तीन साल के लिए है। तीन साल के लिए आपसे एग्रीमेंट किया जाएगा। तीन साल के बाद अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहा, एग्रीमेंट आपका रिन्यू किया जाता है, और अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा तो फिर आपको वहां से वो तीन साल के बाद आपको हटा दिया जाएगा। अब जो आपको petrol pump मिलने वाला है उसके अंदर कौन-कौन से लोग आपको लेने हैं, तो सबसे पहला कैशियर लेना है, वो भी स्किल्ड होना चाहिए। कोर्ट मैनेजर है, मैनेजर है, ये सब स्किल्ड बंदे रहना चाहिए। इन सब की पेमेंट petrol pump वाले ही आपको देंगे, गवर्नमेंट देंगे, आपको आपके जेब से नहीं देना है। ड्राइवर रखना है जिसके पास लाइसेंस हो और ऑलरेडी उसके ऊपर यानी उसको इस चीज़ का एक्सपीरियंस हो। Air boy, wind screen boy, housekeeping boy, security guard, ये सब चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएंगी। आपको पेमेंट दिया जाएगा, जो मैंने लास्ट वीडियोस में भी बताया, लमसम अमाउंट है थर्टी थाउजेंड रुपीज़, प्लस इस पे इंसेंटिव्स आते हैं, यानी आप कितना लीटर पेट्रोल बेच रहे हो उसके हिसाब से आपको इंसेंटिव्स दिया जाता है। उसकी भी नीचे डिटेल दी हुई है, मैं दिखा देता हूँ आपको इंसेंटिव्स कैसे रहता है। ये है इंसेंटिव्स। अगर आप 100 किलो लीटर, 100 किलो, ये देखिए यहाँ पंचहत्तर रुपये है, अगर हज़ार सौ से एक सौ पंचहत्तर लीटर का रेंज है, एक सौ पंचहत्तर से ढाई का ढाई सौ का लीटर का रेंज है तो सौ रुपये, ढाई सौ से साढ़े तीन सौ किलो लीटर का रेंज है तो एक सौ पच्चीस रुपये, वैसे ही बढ़ते बढ़ते डेढ़ सौ, पंचहत्तर, पचास, ये सब एक इंसेंटिव्स है। अगर ये इंसेंटिव्स आप मिला लीजिए तो मिनिमम डेढ़ लाख रुपये आपका पेमेंट बनता ही है। आपको ये नहीं सोचना है कि हजार लीटर बहुत हो गया यार, हजार लीटर कहाँ बिकेगा। कोई भी petrol pump पे जाइए, हजार लीटर कोई बड़ी बात नहीं है। दो से तीन ट्रक वाले आ गए, वो आपका आठ सौ हजार लीटर पेट्रोल तो डीजल तो ऐसे ही लेके चले जाते हैं। तो ये अचीव करना कोई बड़ी बात नहीं है, लाख डेढ़ लाख रुपए पेमेंट आपका इजीली बन जाता है। अब जो भी मैन पावर के पेमेंट है ये सब कंपनी प्रोवाइड करेंगे, इसमें आपको कुछ नहीं देना है, उसमें सब सब टोटल उनको दे, वो देंगे, आपको कुछ नहीं देना है। अब बात आती है हमारी, आपको नोटरी करके देनी है, एफिडेविट करके देना है, तो ये उस सब के पीडीएफ है, ये पीडीएफ आपको निकालना है। ये देखिए एप्लीकेशन फॉर्म्स है, इस पे आपका फोटो चिपकाना है, name, address, date of birth, citizenship, PAN card, Aadhaar card detail, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, अकाउंट डिटेल। एकदम सिंपल फॉर्म है, कोई आपको हार्ड एंड फास्ट काम नहीं है। आप कोई भी साइबर से जाके इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिए और इसे भर के आप वहां पे उन्हें पोस्ट कर दीजिए। ये है लास्ट में आपका एफिडेविट अंडरटेकिंग। तो ये सब देखिए आपको भरना है, बहुत सिंपल है। ये आपको अगर मराठी में चाहिए तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं मराठी हिंदी में भी आपको निकाल के दे दूंगा, लेकिन ज़्यादातर तो इंग्लिश में ही आता है। ये आपका देखिए ये एप्लीकेशन चेकलिस्ट है, डॉक्यूमेंट्स आपको कौन-कौन से लगेंगे, ये भी बहुत मेन पार्ट है, लोग बहुत डरते हैं डॉक्यूमेंट्स को लेके। अब यहाँ अगर आप गौर से देखिए तो डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एज सर्टिफिकेट आपको चाहिए, जैसे मैंने आपको बोला कि एज सर्टिफिकेट के लिए आप 10th की मार्कशीट लगा सकते हो और Education क्वालिफिकेशंस के सर्टिफिकेट्स आपको यहाँ लगाने हैं। उसके बाद अगर कोई आप एक्स डिफेंस में ऑफिसर रह चुके, यानी आप रिटायर्ड हो डिफेंस से, तो उसका आपको यहाँ document लगाना है। आपका सिग्नेचर, फोटोग्राफ उसकी लगाना है। जो एफिडेविट आपने ऊपर किया वो एफिडेविट यहाँ पे आपको अटैच करना है। पैन कार्ड का कॉपी लगाना है, आधार कार्ड का कॉपी लगाना है, ड्राइविंग लाइसेंस, वोटर आईडी इनका लगाना है। सारे डॉक्यूमेंट्स को आपको अटेस्टेड करना है, सेल्फ अटेस्टेड जिसको बोलते हैं हम, साइन करना है डेट डाल के। फिर जो फिक्स डिपॉजिट आपको मुझे बतानी थी 30 लाख रुपए की, वो मैं यहाँ बता रहा हूँ आपको, वो अमाउंट यहाँ पे उसके बारे में आपको डिटेल देनी है। एप्लीकेशन फ़ीस का जो डीडी बनाना है हमको, डिमांड ड्राफ्ट 10,000 का, वो बनाना है Indian oil के फेवर में, और वो भी आपको देना है। और जो अदर डॉक्यूमेंट्स जिससे आपको लग सकता है कि इससे मेरा इंप्रेशन अच्छा गिरेगा, वो डॉक्यूमेंट्स भी लगाइए। और ये सारा भर के यहाँ पे आपको साइन कर देना है।
और आप इसके हिसाब से आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लीजिए, अमाउंट रेडी करके रखिए। अमाउंट जो है डिपॉजिट आपको देना नहीं है, डिपॉजिट अमाउंट है जो आपको रखनी है। और इसके हिसाब से आप पूरी तैयारी कर लीजिए, 100% petrol pump आपका। इसके अलावा अगर आपको कुछ हेल्प लगती है हमारी तो आप हमें कमेंट कीजिए। बहुत अच्छी वीडियो है, जल्द से जल्द फॉरवर्ड कीजिए, एक टीम बनाइए अपनी जो आपको सपोर्ट करे, हेल्प करे। बट इसके अंदर इंडिविजुअल बंदे का काम है, टीम का काम नहीं है, तो आप तैयार रहिए।